हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में कलर कैसे चेंज करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में पर्सनलाइजेशन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। या तो आप इस तरह से इस विंडो को ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो दूसरा तरीका शॉर्टकट तरीका है। इसके लिए आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे आपको पर्सनलाइजेशन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं डायरेक्ट इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो दोनों तरीके में से किसी एक तरीके से यहाँ तक आप आ जाइएगा। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा कलर्स का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा चूज your mode, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन सा चाहिए, लाइट चाहिए, डार्क चाहिए, कस्टमाइज चाहिए। यहाँ पे आप अपने हिसाब से यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। कस्टमाइज चाहिए तो कस्टमाइज सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह यदि आपको लाइट चाहिए तो लाइट सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे आप कलर सेट कर सकते हैं, आपको मैनुअल चाहिए, ऑटो चाहिए, यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन सा चाहिए। इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको कस्टमाइज कलर मिल जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप यहाँ से क्लिक करके सेट कर सकते हैं आपको कौन सा कलर चाहिए। उस कलर को सेट करके आप यहाँ पे डन पे क्लिक करके उस कलर को आप चेंज कर सकते हैं, या नहीं तो आप वहाँ पे आपको कोडिंग भी दिख जाएगा, यहाँ पे मोर ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप डायरेक्ट कलर कोड डाल के उसको आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद आप डन कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे आप कलर चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.